हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? एक और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के साथ अभी हमने ए एस फोर खत्म किया था। नाउ नेक्स्ट ए एस जो कि हमारा है ये accounting standard five, accounting standard that is A S हमारा फाइव है। सर ए एस फाइव क्या कहता है? इसके अंदर जितने वर्ड्स हैं ना उसी के ऊपर इस ए एस में डिस्कशन है। बेसिकली ए ये वाला जो ए एस है ना वो प्योरली जो डील करता है ना वो प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर डील करता है। सर प्रॉफिट एंड लॉस यानी ये ए एस जो है, अगर मैं अकाउंटिंग शब्द में बात करूँ तो statement, statement profit and loss में डील करता है। Sir statement profit and loss में दो ही चीजें आते हैं, या तो आता है हमारा एक्सपेंस या आता है हमारा इनकम। दो ही चीजें होंगी ना, या इनकम या फिर एक्सपेंस। अब इनकम हो या एक्सपेंस हो, इसके अंदर इन चीजों को हम कुछ पार्ट में बांट देंगे, कुछ पार्ट में यानी कस्टमाइज कर देंगे। जैसे हमारा एसेट्स है, अगर आप ध्यान दो तो एसेट्स जो है वो एसेट्स हमारे पार्ट्स में बटे हुए हैं, जैसे करंट एसेट्स हो गया या फिर, अ, नॉन करंट एसेट्स हो गया, ऐसा ही लाइबिलिटी भी, शेयर होल्डर फंड हो गया या फिर आपका current liability, non current liability ऐसे बटा है। इसी तरीके से हम एक्सपेंस को भी पार्ट में डाल देंगे। तो पहला पार्ट जो डालेंगे, सबसे पहले हम बोलेंगे सर नंबर वन ऑर्डिनरी आइटम, पहला नंबर ऑर्डिनरी आइटम। सर दूसरा नंबर पे रखते हैं हम क्या सर, जो हमारा एसए का नाम है that is extra ordinary item. हमें समझना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कौन सा है। तीसरे नंबर पे रखना है हमें एक प्रायर पीरियड आइटम जो भी होते हैं। तीसरे नंबर पे सीखेंगे हम प्रायर पीरियड आइटम और फिर accounting estimates and accounting policy. तो हमें कितने बातें इसके अंदर जानना है और उसी चीज को इंप्लीमेंट करना है। अल्टीमेटली तीन बातें मैंने यहाँ लिख दी है, दो बातें यहाँ है, पाँच बातों को अगर हम इसमें जान जाते हैं तो यानी आपको ए एस फाइव आ जाता है। सबसे पहली बात ऑर्डिनरी आइटम क्या होता है सर? पहली बात करो सर ऑर्डिनरी आइटम क्या होता है, तो इसको अंदर मुझे ज्यादा नहीं बताना कुछ भी। Number one ordinary item. Sir ordinary item पता है क्या होता है? जो बिजनेस के लिए डे टू डे एक्टिविटी के अंदर जरूरी होता है। जैसे मान लो ऑर्डिनरी आइटम जैसे आपका डेली रूटीन का आपका सेल्स हो गया, आपका हो गया वेजेस पेड किया आपने, आपने सैलरी पेड किया, यानी जो कि आपके बिजनेस के लिए जरूरी है और वो डायरेक्टली बिजनेस से कनेक्टेड है, that is called ordinary item. उसको किस आइटम में रखा गया है? जो कि प्योरली बिजनेस से है। जैसे मैं ट्यूशन पढ़ा रहा हूँ, आपको कोचिंग दे रहा हूँ, तो मेरे लिए खर्चा जो है मेरे स्टाफ की सैलरी हो गई या फिर मेरा जो इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया, ये सारे कौन से आइटम है? ऑर्डिनरी आइटम। जो आपसे मुझे फीस कलेक्ट हो रहा है ये कौन सा आइटम है? Ordinary item. इसके बाद हम बात करते हैं सर दूसरी बात, ऑर्डिनरी आइटम आपको क्लियर है कि ऑर्डिनरी आइटम बिजनेस से रिलेटेड जितने भी चीजें होंगी उसको क्या बोलेंगे हम सर? Ordinary item. अगला पॉइंट आ जाते हैं सर, वो आता है हमारा extra ordinary item. Extra ordinary item का मतलब वो आइटम जो बिजनेस से रिलेटेड नहीं है, किसी और पॉइंट से रिलेटेड है, यानी सर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम। अब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम वो आइटम होता है जो कि हमारा रेगुलर बेसिस पे नहीं होता सर, वो होता है जो कि हमारा रेगुलर बेसिस पे नहीं होता, नहीं होता। जैसे मान लो मैं कोचिंग पढ़ाता हूँ और मैंने आईपीएल के अंदर, आईपीएल के अंदर मैंने बेट लगाया, मैंने ड्रीम इलेवन आईपीएल में सट्टा लगा दिया मैंने, और सट्टे से मैं, हो सकता है दोनों सर्कमस्टांसेस, या तो मैंने पैसा जीता होगा या मैंने पैसा कमाया होगा, यानी मेरी या तो इनकम हो गई होगी या फिर मेरा क्या हो गया होगा, लॉस हो गया होगा। तो ये दोनों आइटम मेरे बिजनेस में डेली नहीं होंगे, ये मैं अपनी मर्जी से कर रहा हूं, तो इसको हम बोलेंगे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम। या फिर मेरा लॉस हो गया ड्यू टू आपका लॉस बाय फायर, या फिर नंबर थ्री पे आपका अर्थक्वेक आ गया, जैसा अभी जापान में आया था ना एक तारीख को, मैंने सुना है, मैंने पूरा उस पर ओवरव्यू भी नहीं लिया। तो ये आइटम कौन सी हो गए? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। ये आएँगे तो पी एंड एल में, बस इसको हम कैटेगराइज कर देंगे कि भैया ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम है, ये डे टू डे नहीं है। तो दो चीजें देखें, एक कौन सा था हमारा, हमारा था ऑर्डिनरी आइटम जो कि बिजनेस से ही रिलेटेड होना चाहिए। दूसरा क्या था हमारा, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम जो कि है बिजनेस में हो रहा है लेकिन बिजनेस से रिलेटेड नहीं है, मतलब कोर बिजनेस से रिलेटेड नहीं है, वो एक्स्ट्रा हम कर लेते हैं। जैसे मुझे कहीं मैं आपको कोई कोर्ट में मैंने केस कर रखा था फालतू फंड में और मैं जीत भी गया, मेरे फेवर में फैसला आ गया, तो जो वहाँ से मेरा इनकम जनरेट हो गया, that is extra ordinary item. देखो हम दो बातों पे चर्चा कर चुके हैं। पहली बातें क्या थी, ऑर्डिनरी, और दूसरा क्या था, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम। अब इसके बाद अगली बात करेंगे नंबर तीन, that is prior period item.
प्रायर पीरियड आइटम समझो, जैसे कि सपोज करो मैंने कहा प्योरली ये जो हमारा है वो प्रॉफिट एंड लॉस से डील करेगा, तो मैंने प्रॉफिट एंड लॉस बनाया और प्रॉफिट एंड लॉस में मैंने इधर क्या लिखा सर, सेल्स मतलब ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस बीस हजार रुपए का। इधर क्या लिखा मैंने सर, परचेज लिखा यानी दस हजार रुपए का, ठीक है। नाउ अब मैंने यहाँ पे लिखा बीस हजार और यहाँ पे भी लिखा बीस हजार और यहाँ हमारा आ गया जीपी, और जीपी जो आ गया वो आ गया दस हजार रुपए, मतलब नेट प्रॉफिट ही मान लो। ये मैं बात कर रहा हूँ सर दो हजार बाईस की। नाउ मैं दो हज़ार तेईस में आ गया और दो हज़ार तेईस में जब मैंने प्रॉफिट एंड लॉस बनाया फिर से, तो मान लेते हैं इस साइड मैंने लिखा सेल्स और सेल्स मैंने लिखा इस बार आपका पचास हजार और मैंने परचेज लिखा, दैट इज हमारा परचेज आ गया तीस हजार। अब जब हम प्रॉफिट निकालने गए तो मुझे दो हज़ार तेईस में याद आया यार पिछली बार तो एक गलती कर दी, क्लोजिंग स्टॉक तो लिखा ही नहीं था मैंने पिछली बार जो आना चाहिए था, मिस्टेक हो गया मुझसे, क्लोजिंग स्टॉक नहीं लिखा। तो भैया पिछली बार अगर क्लोजिंग स्टॉक नहीं लिखा तो मान लेते हैं अगर पिछली बार क्लोजिंग स्टॉक हम लिखते तो कितना लिखते, मान लेते हैं पांच हजार रुपए लिखते, तो इस बार का ये क्या बनेगा, ओपनिंग स्टॉक। और दूसरा इंपैक्ट, क्योंकि हमेशा जो चीजें भूल जाओगे, यानी आप कहने का मतलब है यहाँ पे दो ही बातें होंगी, या तो आप ओमिशन कर गए या फिर नंबर दो एरर कर दिया आपने। कब किया एरर, आपने पीछे किसी भी साल में किया तो उसकी एडजस्टमेंट एंट्री अब आपको लगानी पड़ेगी, दैट इज आपका प्रायर पीरियड आइटम में होगा। तो मैं एडजस्टमेंट एंट्री कैसे करूँगा सर, पीछे का तो जो हो गया सो हो गया, अब इस बार मैं अपना ओपनिंग स्टॉक बढ़ा दूँगा और क्योंकि पिछली बार के क्लोजिंग स्टॉक ना लिखने की वजह से हमारा ये जीपी भी क्या आया होगा, कम आया होगा, तो पिछली बार का हमारा कैपिटल भी क्या हुआ होगा, कम, क्योंकि नेट प्रॉफिट, अ, मतलब कि कम जुड़ा होगा। इस बार का दूसरा एंट्री हम कैपिटल के अंदर इसको प्लस कर देंगे। तो एक था हमारा ऑर्डिनरी आइटम। ऑर्डिनरी आइटम क्या होता है, जो डे टू डे बिजनेस के अंदर रेगुलर बेसिस पे खर्चे होते हैं उसे ऑर्डिनरी आइटम कहते हैं। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम जो कि बिजनेस से रिलेटेड ही नहीं है, कभी-कभी हो जाता है। प्रायर पीरियड आइटम वो आइटम होते हैं जो कि पहले कभी एरर या ओमिशन हुआ है लेकिन अब उसे हम रेक्टिफाई कर रहे हैं, तो that is a prior period item. अगला क्या है सर, अगला है हमारा सर अकाउंटिंग एस्टिमेट्स या अकाउंटिंग पॉलिसी। अकाउंटिंग एस्टिमेट्स क्या होते हैं सर? अकाउंटिंग, अगर मैं इस एस्टिमेट्स की बात करूँ तो accounting estimates, accounting estimates sir सबसे पहले अकाउंटिंग तो कर ही रहे हैं, एस्टिमेट्स का मतलब होता है अंदाजा। अकाउंट्स के लिए आपने अंदाजा लगाया, जैसे for example provision for for debtor, ये अंदाजा ही तो है, यानी आपने एक अंदाजान लगा लिया कि भैया हमारा बैड डेट्स इतना हो सकता है, यानी वो एस्टिमेट, वो अनुमान, खर्चे या इनकम जिसके बारे में आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है कि होगा ही होगा, एक अंदाजे बेसिस पे आप डाल लेते हो, जिसे क्या बोलते हैं हम प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। एक एग्जांपल लिख दिया, दैट इज अकाउंटिंग एस्टिमेट्स। और क्या हो सकता है सर, आपने वर्कमैन कंपनसेशन के लिए आपने फंड बना लिया कि शायद नुकसान हो जाए, तो ये भी क्या है हमारे एस्टिमेट्स हैं। एक तो होता है कि भाई लॉ के अंदर लिखा हुआ है या किसी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में लिखा हुआ है कि पाँच परसेंट प्रोविजन बनाना है, वो तो हो गई बात, लेकिन कहीं भी ऐसी बातें ही नहीं लिखी कि पाँच परसेंट बनाना है या दस परसेंट बनाना है, और आपने अपने अंदाजा से बना लिया, that is called accounting estimates. ठीक है, लास्ट वन हमारा जो फिफ्थ पॉइंट है दैट इज अकाउंटिंग पॉलिसी। क्या है accounting policy? Sir accounting policies क्या होते हैं कि हम अकाउंट्स जब करते हैं तो यहाँ पे जैसे दो मेथड्स है, एक है एसएलएम और एक है डब्ल्यूडीबी। अब हमें डेप्रिसिएशन में से कोई सा भी एक मेथड अप्लाई करके उसे कंटिन्यू करते रहना होता है। अगर हमने इसको चेंज किया तो हम बोलेंगे हमने अकाउंटिंग पॉलिसीज को चेंज कर दिया, नाउ हम डब्ल्यूडीबी पे आ गए हैं, तो इन सभी बातों को जिसकी वजह से प्रॉब्लम है इसे हमें अलग से हाईलाइट करके दिखाना होगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, और नोट्स के अंदर भी डिस्क्लोज करना होगा। तो ये ओवरऑल अगर आप पांच बातें सीख जाते हैं तो आपको ये स्टैंडर्ड का मेन थीम समझ में आ जाता है कि होता क्या है। ठीक है ना, चलिए आइए फटाफट इसके अंदर हम पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। सर है क्या, कहता है give the definition of the following as per accounting standards five. सबसे पहले ऑर्डिनरी आइटम क्या होता है, क्या कहता है ordinary activity are any activity which are the undertaken by the enterprises part of its business, इसके बिजनेस का ही पार्ट है, such related activity which is enterprises engage in the furtherness of the आपका incidental to the arising from the these activity, इस एक्टिविटी से होता है। जैसे एक डेफिनेशन है, example King Limited is a software developer है ये, और company operate a from a Delhi, Delhi से ऑपरेट कर रहा है। Recently they have the started a training institute of further software developer को ट्रेनिंग के लिए। All activity related to the training institute will be treated as a ordinary activity. इसको क्या मान लेंगे सर हम, ऑर्डिनरी एक्टिविटी मान लेंगे सर, अभी समझा था हमने। इसके बाद आ जाइए sir extra ordinary item. Extra ordinary item are income और एक्सपेंस, कुछ भी हो सकता है दोनों में से, या तो इनकम हो सकता है एक्सपेंस। दैट अराइज फ्रॉम, ये होगा कैसे, इवेंट और transaction that are clearly distinct from the ordinary. Ordinary की वजह से तो नहीं हुआ, उसके अलावा किसी से ये हो सकता है, इनका कहना है। ठीक है sir. Activity of the enterprises and therefore not expected आपका फ्रिक्वेंटली, मतलब कि ये हमारा फ्रिक्वेंटली या रेगुलरली नहीं होगा। ए एस फाइव यही कहता है। Example, sale of old machinery, furniture, profit and ordinary activity, but sale of excess land, adjustment existing factory treated as extraordinary item. आपने अगर कोई फर्नीचर या मशीनरी बेच दिया वो तो आपका ऑर्डिनरी आइटम है, लेकिन एक्सेस लैंड जो कि आपका adjacent exist factory should be treated and extraordinary. Similarly loss due to earthquake shall be और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम में आएगा। सर प्रायर पीरियड क्या है, यहीं से सारी चीजें क्लियर हो जाती है। प्रायर पीरियड क्या होता है? Prior period item are income और या फिर एक्सपेंस हो सकता है, which are arise in the current period. अभी पता चला, अराइज का मतलब अभी पता चला है, रिजल्ट एरर और omission in the preparation of the financial statement, जो करंट ईयर के हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएँगे तब हमें पता चला है, और statement of one more prior period, और ये जो है पहले से है। एग्जाम्पल आपका inventory had been oversight, overstated मतलब ओवर वैल्यूड था 2020-21 में, but it was deduct in 21-22 में, इसे प्रायर पीरियड आइटम बोला जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद अकाउंटिंग पॉलिसीज क्या होते हैं, अकाउंटिंग पॉलिसीज क्या होते हैं देख लीजिए। As per the accounting standard 1, disclosure of the accounting policy, जैसे कि क्या क्या है। Accounting policy refers to specific accounting principle, जैसे गोइंग कंसर्न ये सारी, and the methods apply to the principle adopt by the enterprises preparation of the financial statement. Financial statement बनाने के लिए जो प्रिंसिपल फॉलो कर रहे हो वही पॉलिसी है, और जो मेथड्स लगा रहे हो वही पॉलिसी है, जैसे एसएलएम और डब्ल्यूडीवी का मैंने एग्जांपल लिया था। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 2 है। अगेन इनको पढ़ लेते हैं तो सारी चीजें वही क्लियर हो जाता है। What do you mean by the extraordinary item as per AS5? Explain the extraordinary item क्या होता है, उसको आपको क्या करना है सर, एक्सप्लेन करना है। तो मीनिंग ऑफ एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम देखिए, एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम इनकम और एक्सपेंस, अगेन वही बात कर रहा है, arise from event transaction clearly distinct from the ordinary activity, बात वही कह दी। अकाउंटिंग ट्रीटमेंट एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम का क्या करोगे? Extraordinary item should be disclosed in the statement of profit and loss as part of net profit and net loss का पार्ट है, period. The nature of the amount of extraordinary item should be separately, मतलब प्रॉफिट एंड लॉस में तो जाएगा लेकिन अलग से दिखाया जाएगा, disclose in the statement of profit and loss, यानी अलग से हाईलाइट करके दिखाना है। That impact on the current period profit clearly observed. It should be noted that only on rare occasion does the event and transaction given arise and extraordinary item. और ये नोटिस किया गया कि भैया ये बहुत रेयर होता है, ये मतलब फ्रिक्वेंटली नहीं होता। ठीक है, कहता है an event and transaction may be extraordinary for one enterprises but not for the another enterprises. ऐसा हो सकता है possible because of different between the their respective ordinary activity.
Example, loss situated result earthquake may be qualify extraordinary item. Many enterprises, however, the claim from the policy holder arising from the earthquake not a आपका क्वालिफाई एंड एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम। तो अलग-अलग प्रोविजन है कि भैया एक के लिए एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम होगा, एक के लिए नहीं होगा। जैसे जापान में भूकंप आता है मान लो, अगर जापान के अंदर भूकंप आता है तो उनके लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम नहीं है, ये तो नॉर्मल भैया वहाँ हर हमेशा आता ही रहता है जाप-, जापान के अंदर। इंडिया के अंदर एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम बन जाएगा। तो ये कहना चाह रहे हैं यहाँ पे ये। चलिए अगले पॉइंट पे आते हैं। मैं हेडिंग हेडिंग पढ़ दूँगा। एक्सप्लेन नेट प्रॉफिट और लॉस प्रायर, नेट प्रॉफिट और लॉस फॉर द पीरियड। भैया नेट प्रॉफिट और लॉस कैसे होता है, नेट प्रॉफिट एंड लॉस को समझाया हुआ है, आपको बहुत अच्छे से पता है। यहाँ पे profit from the ordinary activity से हो सकता है और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम से हो सकता है। ऑर्डिनरी एक्टिविटी क्या है, जो कि बिजनेस से रिलेटेड होता है, और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम क्या है, जो कि बिजनेस से रिलेटेड नहीं होता है, जो कि हमने अभी भी डिस्कस किया है। Write a short note prior period item. Prior period item जो कि हमारे एरर या ओमिशन पहले की वजह से हो गया है वो होता है। जैसे आप क्लियरली मीनिंग में भी देख सकते हो, prior period item income expense which are arise in the current year result error and omission. ये बात ध्यान रखिएगा, यहाँ दो बातें हैं, एरर और ओमिशन से हो जाता है। Preparation of the financial statement one और मोर प्रायर पीरियड, पहले के प्रायर पीरियड में गलतियाँ हो सकती है। Prior period item does not include in the other adjustment necessity by the circumstances which through the related prior period and the, कहने का मतलब भैया जो भी एडजस्टमेंट्स होंगे, कहता है कि prior period item does not include other adjustment, कोई ऐसा अलग एडजस्टमेंट नहीं है आपका necessity by the circumstances which through the related prior periods, ऐसा कोई मतलब नहीं बनता कि भाई इसका ये होगा, determine in the current period. कहता है arrear payable to the worker as the provision wages with the respective effect, तो ये प्रायर पीरियड आइटम है भैया, पहले से देना था जो कि नहीं करा, अब हम इसका एडजस्टमेंट कर देंगे। डिस्क्लोजर इसमें रिक्वायरमेंट होगा, किस नेचर का है, प्रायर पीरियड आइटम नॉर्मली कितने रुपए का है और इसका क्या alternative approach show in the item, ये सारी चीजें आपको बता के चलना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर सर फाइव पे आ जाते हैं। Sir what do you mean by the accounting estimates? Estimates बताया था ना, एस्टिमेट्स, एस्टिमेट्स क्या होता है, ए एस फाइव एक्सप्लेन। तो अकाउंटिंग एस्टिमेट्स क्या होते हैं कि हमारा अंदाजा है कि इतना पैसा डूब सकता है, ये क्या है हमारा एस्टिमेट्स है, उसी के बारे में बताया। एग्जाम्पल देखिए, estimates likely to the bad debts, estimates inventory आपका कितना खराब हो जाएगा, एब्सोलेंस मतलब वेस्ट हो जाता है यार, एस्टिमेट यूजफुल लाइफ आपका डेप्रिसिएबल एसेट्स टेन परसेंट, वारंट आपका रेस्टोरेंट कॉस्ट, ग्रेजुएटी, ये सारी चीजें, कंटिजेंसी, ये एस्टिमेट्स है जो कि आपको मैंने बता दिया। अकाउंटिंग एस्टिमेट्स क्या होता है आप पढ़ लीजिएगा इसको, मैं क्योंकि ज्यादा नहीं खींचूँगा, आप पढ़ लोगे तो ज्यादा क्लियरली हो जाएगा। Classify effect of change in accounting statement मैं पूरा पढ़ ही देता हूँ। चलो क्या कहता है, as per five A S five an estimate may have been आपका revised if change chances, अगर आपका चांसेस है, आपका सॉरी अगर चेंजेस है अकर रिगार्डिंग द सर्कमस्टांसेस, यानी आपने पहले सोचा था 10% डूबेगा बैड डेट्स, अब 9% भी हो सकता है और 11 भी हो सकता है। Based on the result of new information, more experience की वजह से होता है, सब्सिक्वेंट डेवलपमेंट्स की वजह से होता है। The revision of estimates by the nature does the bring the adjustment within the definition of the extraordinary item और, और प्रायर पीरियड। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम भी हो सकता है और प्रायर पीरियड भी हो सकता है। Classification affects change accounting estimates का क्या होता है? The affects change in accounting estimates should be classified using the same classification in the statement profit and loss as previously estimate. जो प्रीवियसली आपने इसका ट्रीटमेंट किया था वही आपको अब भी करना ही पड़ेगा। फॉर एग्जांपल देखिए, if an accounting estimate which was the previously included in the profit and loss from ordinary activity, then the change in the accounting estimate should be also classified ordinary activity. Similarly, accounting estimate which is previously included in the profit and loss extraordinary activity और अब भी extraordinary में करना पड़ेगा। इफेक्ट्स क्या होगा? The period of change, uh, affects जो होगा only उसी पीरियड के लिए होगा। The period of the change and the further period के लिए तो चेंज इन अफेक्ट्स बोथ, दोनों जगह हमें एक्चुअल में क्या है डिस्क्लोज करना पड़ता है। एक सिंपल सा क्वेश्चंस दे दिया इन्होंने, क्वेश्चंस कर लीजिएगा। ये देखिए जो एएस है ना वो ऑनर्स वालों के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट मैं मान के चल रहा हूँ। चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट्स क्या कहता है? आ, Shiva limited create a provision for bad debts 3% कर रहा था। Debtor in the preparing of the financial statement 2022-23। Subsequently the review उसने करा credit period allowed to the company customer, the company, uh, decide to the increase the provision 6.5 कर देगा। डेटर ऑन 31 मार्च 23 को। The accounts were not approved by the board till the decision, जब तक डिसीजन हुआ तब तक अप्रूव्ड नहीं हुआ, जब तक डिसीजन हुआ तब तक अप्रूव्ड नहीं हुआ। वाइल अप्लाइंग द आपका जो भी पॉलिसी था। कहता है कि provision estimate does not bring adjustment within a आपका definition of prior period item या extra ordinary item. Thus given of the Shiva limited 3% provision होगा, वो वैसे ही होगा जैसे कि पहले किया था, बस उसको बढ़ा के 6% कर दिया जाएगा। ठीक है, एक और एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल पढ़ेंगे। What are the accounting policies, policies बता दिए मैंने कि दो तरीके के पॉलिसीज होते हैं आपके, और बहुत सारे पॉलिसीज होते हैं जो कि ए एस वन डिसाइड करता है। उस पॉलिसीज में अगर कोई भी चेंज आता है तो हमें फुटनोट के अंदर दिखाना पड़ता है। उस पॉलिसी में कोई भी चेंज होता है तो हमें फुटनोट के अंदर यानी बैलेंस शीट के डिस्क्लोज करना पड़ेगा हमें। तो ये चीजें आप पढ़ लेंगे। एक कहता है डिस्क्लोज रिगार्डिंग पॉलिसीज, अगेन फिर वही पॉइंट आ गया। तो आप बार-बार देखेंगे right short no fair value, much not important, एक बार पढ़ लीजिएगा फेयर वैल्यू। तो ये हमारा ए एस फाइव जो था ये खत्म होता है। तो अगेन मैं क्विकली बताऊं तो सर इसमें क्या पढ़ना है, ऑर्डिनरी आइटम जो कि बिजनेस के पी एंड एल में जाता ही जाता है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम जो कभी-कभी होता है, प्रायर पीरियड आइटम जो पहले कभी भूल गए थे ओमिशन और एरर, अब मुझे एडजस्टमेंट करना है। एस्टिमेट्स हमारा अंदाजा होता है कि कितना हमारा प-, आ, सामान डूब सकता है या कितना हमारा पैसा डूब सकता है, कितना इनकम हो सकता है, उसका अंदाजा एस्टिमेट। इसके बाद क्या पॉलिसीज, पॉलिसीज जब भी बदलोगे तो इसका आप डिस्क्लोजर दोगे। तो ये था पूरा हमारा ए एस फाइव, इसको पढ़ के अच्छे से जाइएगा, मैंने आपको ओवरव्यू इसके अंदर दे दिया है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much.